नमस्कार आप देख रहे हैं दर्शनियूज मैं हूँ दिव्यांसू इस वक्त मौझूद हूँ पूर्णिया के रुपॉली विधानसवा सीट के अंतरगत आने वाला ये गिधवा गाउं है जहां इस वक्त कलाधर मंडल भी मौझूद थे कुछ देर पहले और अब जो यहां पर समीकरन बना है एक त्रिकोनिय मुकाबला है यहां पर रुपॉली विधानसवा की यह सीट है और यहां उपचुनाव हो रहा है क्योंकि विधानसवा चुनाव दोहजार पच्चिस में होना है उससे पहले यह सीट खाली हो गई थी आपको पता है बीमा भारती जो यहां जेडियू ने उतारा है नितीश की पार्टी जेडियू कलाधर मंडल उनके केंडिरेड और दूसरी तरफ संकर सिंग भी निर्दलिये ताल ठोक रहे हैं ऐसे में चलिए जानते हैं गेधवा गाउं के लोग क्या सोचते हैं उनके मन में क्या है उनके मन को टोलते हैं कि उनक अब लग रहा है कि अच्छा केंडिडेड है अब देख रहे हैं जेडियू के दिर्शाप मतलब नितिश कुमार आपको पसंद है इसलिए उनके केंडिडेड आपको पसंद हैं संकर सिंग नहीं पसंद निर्दलिये जो और बीमा भारती आर्जडी से जो जहां विधायक है आप लोग कई बार जिता कर उन्हें भीजते हैं उनसे नाराजगी है काम नहीं किया देकि निकल कर भाग गई इधर से उधर जो उन्होंने किया उससाई नितिश करते हैं कुछ और लोग हैं हम लोग जानते हैं कि हम लोग के काम का जो है मैजूरी दे रहे हैं उन्होंने जो काम किया है सिक्षा की छेत्र हो मेडिकल के छेत्र हो कि और रोड बिजली खेट-खेट में बिजली जरै है और हर छेत में काम हो रहा है और करवाने वाला यह स्यूग हो तक हम प्राइब मिला है पहले तो हम लोग सती नितिस्वाओं के नाम पर देते थे निहाँ को is जो कि एकषा नहीं था फिर भी नितीशों के नाम पर हम लोग देते देखें कि नितीश कुमार को लेकर एक जो बात है कि जो तरश्वी आदवारोप लगाते हैं कि हमने नौकरियां दी है सब्सक्राइब है सब्सक्राइब है सब्सक्राइब है सब्सक्राइब हम लोग कापते थे एक भी मोटर सेकल नहीं जलगता था अभी हर घर में सब्सक्राइब है क्लाधर मंदल अभी एक नंबर में चल रहा है वजह क्या है नितिश कुमार है प्यम मोदी उनके साथ है और भीमा भारती से यहां का जलता जो है उब गया आज मोटा मोटी 24 साल जो विधाय का रही उसमें जो है वो छेत्र में कोई काम अपना प्रदर्स्तिक नहीं किया काम के वजह से भीमा भारती से नाराजगी है या नितिश के वजह से भी जनता के पास नाराजगी है और नितिश कुमार जी के साथ ही धोखा धड़ काम किया है तो दोनों से एलर्जी लेकिन संकर सिंग जो निर्दलिये खड़े हैं वो भी ताल ठोक रहे हैं तो अपने छबी के नुकुल उनको क्या है वो तो हम लोग नहीं कहा पाएंगे लेकिन यहां की जो जनता है अभी कलाधर मंदल को चाहता है और उनके साथ बोट द हैं और अभी भी हैं बीच में इभी थे विमाभारती विधायक में दिये थे कुछ दिन तो रहा सही उस समय ऐसा था जो हम लोग किस तरह जीते थे और अभी इस समय अंदर अंदर रहते थे बाहर नहीं हो सकते और उस शमय आया नितिज जी का समय यह भी सवाल उठता है कि नितिज तो अपनी आखरी पारी पर है अब नितिज के बाद कौन होगा वह तो भी सबताएगा यह भी चर्चा है यह पटना में चर्चा हो रही है कि नितिज कुमार क्या फिर से आर्जडी के साथ आ जाएंगे विधान सभा चुनाव से पहले जरूरी बात में नहीं जो कि आपको कौन सा कंडिरेट अच्छा लगता है यहाँ पर एसे सख्स हैं जिन्हें सब अच्छा लगता हैं यहां पर अच्छा वोट्स देना चाहत है तो आपने देखा यहाँ पर जो लोग हैं कि कलाधर मंडल को ही भोट देंगे बीमा भारती को हमने मौका दिया विमा भारती ने काम भी नहीं तो एक नाराजगी है बीमा भारती को लेकर और कलाधर मंडल को लेकर यहाँ पर है कि हम लोग कलाधर मंडल को ही भोट देंगे नितीश कुमार को लेकर तब देखिए क्या होता है दस तारिक को यहाँ वोटिंग है और उसी दिन पता चल जाएगा कि रुपाली विधानसवा स सीट पर जीत किसकी होगी क्या कलाधर मंडल जेडियू के टिकट पर जीत जाएंगे या फिर भीमा भारती लालू के लाल्टेन को लेकर लाल्टेन को जला देंगी या फिर संकर सिंग निर्दलिय उम्मिद्वार जिनका चुनाओ चिन्द भी कहची छाप है जो पप्पु संकर सिंग को भी उम्मीद है कि वो निर्दलिय प्रत्यासी के तौर पर जीत दर्च करेंगे देखिए क्या होता है तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे पूर्णिया से कैमरामेन रितिक के साथ मैं दिव्यान सूँ